तेहर महबूब नगर में किराना होम नीट्स कौस्पटिक वदीगर सादस सामान की दुनिया क्या बायतबार नाम है थाशने ब्रदर नियूस 20 में आप सभी का इस्तिकबाल है बालापोर पोलिस ने तीन शातिर चोरों को गिरफतार किया बड़ी ही कड़ी तहकीकात के बाद ये गिरफतारी अमल में आई एक मकार में नख्ती सोनी के जेवरात और चांदी के जेवर चोरी करने वाले शातिर चोर को पोलिस ने गिरफतार करते हुए इनके खब्जे से 16 तोले सोना, 10 तलास चांदी, 2 पलसर बाइक, 1 आटो रिक्षा और सीन मुबाइल फोन को जब्ट किया 15 जुलाई को सेयद वजी नामे शक्स ने अपने घर में चोरी की शिकायद दर्च कराई थी जिस पर कारवाई करते हुए बालापूर पॉलिस ने सीसी टीवी की मदद से इन चोरों की तद्दीख की और इन्हें गिरफ़तार किया गिरफ़तार अफराद में सेयद फ़ाजा 20 साल के ये पेशे से आटो ड्रेवर बताए गए है शेक आरिफ 21 साल के सेंटरिंग वरकर और मुहमद सिराज ओदीन 47 साल के शामिल है ये पहले से ही कई मुकादमात में मुलविस हैं आईए सुनते हैं इसके तफसीर हमारी एकास रिपोर्ट में ऐसे ही एहम और खास कबरों के लिए न्यूस 20 को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूले बालापूर पोलिस टेशन लिमिट्स में लगबग देड़ साल से चोरियां होते जा रहे थे और हर माइना एक ना दो चोरियां रिपोर्ट होते थे बालापूर पोलिस ने बहुत महनत करा लेकिन वो लोगों अभी तक 21 प्रापर्टी आफेंसेस करें वो गैंको कल बालापूर पोलिस ने पकड़ा गया यह वेंकर ट्रेडी इंस्पेक्टर और मसीध दीन सब इंस्पेक्टर और उनका क्राइम टीम है वो लोगों बहुत महनत करके यह चोरों को पकड़ें और 21 केसेस में डीटेक्ट हुआ और बाद में अनलाइज करें तो हमारे को यह पता चला कि वो लोगों दो चोरों हैं वो वही कालनी में रखें उनको दो वाइफ्स है एक कालनी में एक वाइफ को दूसरा कालनी में दूसरा वाइफ को रखके वहाई फिर रहे और स्याम तक पूरा गरों कोसा कोसा गर में लाख है देख लेता है और किसका स्टेप्स का इसा है, गेट का इसा है, वहाँ रहते हैं गाउंवाला बनके उधरे फिरके अब उसका पूरा रक्की कर लेके रात में जो चोरियां करते थे और हम लोगों जो टावर के बारे में तो दूसरा टेकिनिकल एविडेंस के सब लोगों सेच करे तो भी वही गाउंवाले वही गाउं में रह रहे हैं इसलिए उसमें पकड़ने में दिक्कत हुई थी फाइनली हो लोगों में अक्यूजड सेद खाजा आली उन 20 यर्स है इसे पहले तो आटो चलाता था अभी भी आटो चलाना के बहाना पे वही गाउं में वही कालनी में फिरते और इन कामाटीपुरा के पोली स्टेशन में लास्ट इयर उन्हों पोक्सों के इसमें अरस्ट होके जेल को गया था जेल जाने के बाद वहाँ जो फ्रेंशिप होता है और जब से ही उन्हों चौरियां सुरू करा बाहर आने के बाद उनके ब्रदर इनला के साथ उनको दो ब्रदर इनला है और एक शेक आरिफ और एक छोटा बच्चा 16 यर्स का दोनों के साथ पुरा रक आपटी इंटेक्ट है वो रिकोवरी करें हम 16 तुला साभी तक और वो लोगों जो पैसे मिला उससे दो पैलसर खरीदे और एक आटो भी खरीदा था वहाई गाउं में यही पलसरा यही आटो में नंबर बगर नंबर रात में निकालना गाउं में फिरना रखी कर लेना और चुपचाप वही कालनी में राना यही हो रहा था और यह कंगराच देट आल दी पोलीस पार्टी वो लोगों छोटा सा क्लू निकालके जो अदमी आटो ड्रेवर बोलता है मेजन बोलता है वो लोगों पलसरां कैसा खरीदते और आटो कैसा खरीदते वतना लगजरी लाइ करके वो लोगों को पकड़े थे पुलिस को इंस्पेक्टर वेंगे ट्रेडिया और मसीध दिन की माई शुक्रादाद करते हैं तैंक यू काड़न सच तो आपको मालूम आपरेशन चभूतर और काड़न सच इससे पहले करते थे पब्लिक जो कालनी वाले अब अच्छा पाइंट रेज करें अगर कालनी वाले खुद आपको हमारे को कोपरेट करके अगर सदर लोगों नाए तो कोई पर्मिन्ट रेजिडेंट है जो कालनी में पर्मिन्ट है वो लोगों अगर चाहे हम लोगों आकर आराम से करेंगे कोई ऐसा ही नंबर प्लेट बगर नंबर प्लेट वाले और यह पुरा बगर नंबर प्लेट का है यह केस में ऐसा बगर नंबर प्लेट आप जो बोले वहां क्रैम रिकार्ड उसका क्रि हम तो रेडी रहते कभी भी हम करेंगे हर महबूब नगर में किराना होम नीट्स कौस्पेटिक वदीगर सादस सामान की दुनिया का बाइतबार नाम है हाश्मे ब्रदर्स मेगा सूपर मार्केट जहाँ शादी बिया वदीगर तकारिफ के लिए किराना का सामान सबसे अकसाम के बास्मती चावल, ड्राइफ फूट्स, मसाले जाद, दस्तियाब है शहर महबूब नगर और अतराफ वा अनकाफ के सेकड़ खांदान आज ही हाश्मे ब्रदर्स मेगा सूपर मार्केट पर ही भरोसा करते हैं पिछले साथ साल से अवाम की खजमत का अजीम रिकार हाश्मे ब्रदर्स मेगा सूपर मार्केट न्यू टर्म मेबूब नगर